हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ गाजर के हलवे की recipe और इसे हम बिना घिसे फटाफट से बनाएँगे। इसे हम कुकर में बनाएँगे, ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। ठंडियों में तो हलवा बनना मस्ट है, आप ट्राई करें, हर किसी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कुकर में दो चम्मच घी ले लेंगे। मैंने यहाँ दो लीटर का कुकर लिया है। घी में गाजर का हलवा बनाने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। आप घी को गर्म होने देंगे। जब घी गर्म हो जाएगा तो इसमें चार से पाँच कटे हुए गाजर डाल देंगे। गाजर को वॉश करके अच्छे से छील लेना है। उसके बाद इसके छोटे छोटे इस तरह के पीसेस कट कर लेने हैं। बहुत छोटे भी नहीं, बस रफ चॉप कर लेना है। अब इन्हें चलाकर घी के साथ मिक्स कर लेंगे। अगर आपकी recipe पहली बार बना रहे हैं तो थोड़ी ही गाजर से हलवा बनाएँ, आपको आइडिया लग जाएगा। फिर सेकेंड टाइम आप ज़्यादा क्वांटिटी बना सकते हैं। अब इस गाजर को चार से पाँच मिनट के लिए ढककर पकने देंगे ताकि जो गाजर है वो सॉफ्ट हो जाए। बीच में एक दो बार चला लीजिएगा। सो पाँच मिनट बाद ढक्कन हटा देंगे और इन गाजर को एक बार चला लेंगे। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अब इसमें दूध ऐड करेंगे तो दूध हमेशा उबला हुआ ही ऐड करिएगा। जब भी आप हलवा या खीर बनाते हैं उसमें हमेशा उबला हुआ दूध ऐड करिएगा। अब इसमें हम 2.5 लीटर या यूँ कह लीजिए दो कप के करीब दूध डाल देंगे। बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालिएगा, बस जो गाजर है ना वो अच्छे से गल जाए। और ध्यान रखिएगा दूध बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो, दूध रूम टेम्परेचर पे हो या दूध को हल्का गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसमें डालिएगा। दूध मिक्स करने के बाद अब ढक्कन लगा देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने तक पका लेंगे। बस जो गाजर है ना उसे हमें गलाना है। एक सीटी में जो गाजर है वो आराम से गल जाता है। एक सीटी आने के बाद जब पूरा प्रेशर निकल जाएगा तब ढक्कन हटा देंगे। जब मैंने ढक्कन लगाया था तो गाजर बिल्कुल ऊपर तक थे। अब ये बिल्कुल बढ़िया से गल गए हैं। अब गैस को ऑन कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो रखना है। ये देखिए मैं आपको गाजर कट करके दिखाती हूँ, ये बिल्कुल बढ़िया से पक गए हैं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। इस स्टेज पर इन्हें मैश करना बहुत आसान हो जाएगा। अब सिंपली एक कलछी ले लेंगे और इसे इस तरीके से मैश कर लेना है। बिल्कुल बारीक मैश नहीं करना है, बस जो गाजर है ना वो उनके पीसेस छोटे-छोटे हो जाएं। गाजर गल चुका है जिसकी वजह से इसे मैश करना बहुत ही आसान हो जाएगा। आप चाहें तो एक लैडल ले सकते हैं, उससे हल्का सा प्रेस करते हुए इन्हें मैश कर लें। सो ये देखिए सारे गाजर बिल्कुल बढ़िया से मैश हो गए हैं। जैसे घिसा हुआ गाजर होता है ना, बिल्कुल वैसे ही दिख रहे हैं ये। अगर आपको लगे इसमें दूध ज़्यादा पड़ गया है, ये मिक्सचर थोड़ा और ज़्यादा ड्राई होना चाहिए, तो आप इसे बिना ढके पकने दें। पर मैं सजेस्ट करूँगी इसे आप अभी बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करिएगा। अब इसमें दो हरी इलायची पिचका कर डाल देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह इलायची पाउडर डाल सकते हैं। अब इसमें कुछ Kesar के धागे डाल देंगे, या बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो ऐड करें, वरना स्किप कर सकते हैं। इससे बहुत ही बढ़िया कलर और फ्लेवर आएगा हलवे में। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे।
दो से तीन मिनट पकाने के बाद अब इसमें घर की फ्रेश Malai डाल देंगे। सो मैं यहाँ तीन से चार बड़े चम्मच Malai ऐड कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसकी जगह तीन से चार चम्मच milk पाउडर भी डाल सकते हैं। अब सबसे आखिरी में इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से ऐड करिएगा, आपको जितना मीठा पसंद है आप हिसाब से चीनी ऐड करिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी के गलने तक इसे पकने देंगे। जब चीनी गलेगी ना तो यह थोड़ा और पतला हो जाएगा। तो जब तक चीनी गल रही है तब तक क्या करते हैं, छोटी सी कढ़ाई या पैन ले लेते हैं और इसमें दो छोटे चम्मच घी डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा और घी को हल्का गर्म होने देंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाएगा तो इसमें हम कटे हुए काजू और बादाम डाल देंगे। लगभग दस काजू और दस बादाम को बीच से कट कर लेना है। अब इन्हें कुछ देर के लिए भून लेंगे। आप चाहें तो काजू और बादाम को डायरेक्ट भी डाल सकते हैं हलवे में। ऐसे भून लेने से इनका टेस्ट और बढ़ जाता है। बस इन्हें कुछ देर के लिए हल्का क्रिस्प होने तक भून लेंगे। जब ये हल्के क्रिस्प हो जाएँ तो इसमें हम 10 से 12 किशमिश डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए और रोस्ट करेंगे, इसके बाद गैस को बंद कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम या जो पसंद हो आप वो ऐड कर सकते हैं। सो हमारे ड्राई फ्रूट्स बिल्कुल रेडी है। फटाफट से अपना हलवा चेक कर लेते हैं। सो चीनी मेल्ट हो चुका है, एक बार इसे चला लेंगे। और ये हलवा मिक्सचर थोड़ा पतला भी हो गया है। अब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे उन्हें डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर दीजिएगा और इसे तब तक पकाएंगे जब तक जो मिक्सचर है थोड़ा ड्राई ना हो जाए, मतलब इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी हलवे जैसी हो जाए, मतलब बिल्कुल पानी पानी जैसा ना रहे ये। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम हाई है तो बीच में चलाते रहिएगा, वरना जो हलवा नीचे लग सकता है। और इसी के साथ गाजर का हलवा बिल्कुल रेडी है और आप देख सकते हैं काफ़ी ड्राई भी हो गया है। इसे बनाने में बहुत कम मेहनत लगती है और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। आप बनाकर देखें, हर किसी को बहुत पसंद आएगा। इसे बनाने में बहुत कम मेहनत लगती है। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।